हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम कक्षा छः विषय गणित की कार्यपत्रक 24 करेंगे। दिनांक है इसकी 27 सितंबर 2021 और इसका जो विषय है वो है प्रायोगिक ज्यामिति। तो चलिए शुरू करते हैं। उससे पहले जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया ज़रूर ज़रूर कर लीजिएगा। सो भूमिका देखिए बच्चों, आपने ज्यामिति बॉक्स ज़रूर देखा होगा, जिसे हम ज्योमेट्री बॉक्स भी कहते हैं, तो आपने ज़रूर देखा होगा। उसमें जो है कई सारे उपकरण होते हैं। तो आइए ज्यामिति बॉक्स के उपकरणों के बारे में जानें और उनका प्रयोग करना सीखें। जैसे कि लिए सबसे पहला जो उपकरण है वो होता है रूलर, जिसको हम स्केल भी बोलते हैं और ये सभी बच्चों के पास होता है। इस तरीके से जो है रूलर दिखता है। एक तरफ जो है इंचेस लिखे होते हैं, एक तरफ जो है सेंटीमीटर्स लिखे होते हैं, ठीक है। तो देखिए रूलर को, रूलर के एक किनारे पर सेंटीमीटर और दूसरे किनारे पर इंच के चिन्ह होते हैं। तो एक किनारे पर तो इंचों के चिन्ह होंगे, एक पर सेंटीमीटर के चिन्ह होंगे। रूलर का प्रयोग हम रेखाखंड खींचने और उसकी लंबाई मापने में करते हैं। जैसे कोई खिंचा हुआ रेखाखंड है तो उसकी लंबाई भी हम स्केल से नाप सकते हैं, रूलर से नाप सकते हैं। और अगर बोला गया है कि मान लो पाँच सेंटीमीटर का आपको रेखा खींचनी है तो रेखा खींचने के लिए भी रूलर जो है काम आता है, ठीक है। रूलर सभी बच्चे जो है प्रयोग करते होंगे। उसके बाद परकार, परकार इस तरीके से होता है, इसको हम कंपास कहते हैं इंग्लिश में। परकार में क्या होता है, देखिए परकार में परकार के दो सिरे होते हैं, एक सिरा नुकीला और दूसरे में पेंसिल रखी जाती है। आपने देखा होगा एक तो इस तरीके से सुई की तरह का सिरा होता है और दूसरे सिरे में पेंसिल जो है फंसानी होती है, रखी जाती है। पर परकार का प्रयोग हम चाप और वृत्त खींचने के लिए करते हैं। जैसे गोला बनाना है, चाप खींचना है, तो इसके लिए जो है हम लोग परकार का प्रयोग करते हैं। उसके बाद है डिवाइडर। डिवाइडर इस तरीके से दिखता है, इसके जो दोनों सिरे होते हैं उनमें दोनों सिरे ही नुकीले होते हैं। डिवाइडर के दो नुकीले सिरे होते हैं, इसका प्रयोग लंबाइयों की तुलना करने के लिए होता है। तो लंबाइयों की तुलना करने के लिए हम डिवाइडर का प्रयोग करते हैं। उसके बाद है सेट स्क्वायर, ठीक है। सेट स्क्वायर इस तरीके से दिखते हैं, जिसे आपने देखे होंगे, इस तरीके से जो है सेट स्क्वायर दिखते हैं। और ये जो है त्रिभुजकार यंत्र है, जिन्हें लंब रेखाओं और समांतर रेखाओं को खींचने में प्रयोग किया जाता है। तो ये जो है सेट स्क्वायर, इनका हम कहाँ प्रयोग करते हैं? अगर आप इस तरीके से रेखाएं खींच रहे हैं समांतर, या फिर आप जो है इस तरीके से एक दूसरे को काटते हुए रेखाएं खींच रहे हैं, तो उसके लिए हम लोग सेट स्क्वायर का यूज़ करते हैं। उसके बाद है आपका चंदा, जिसे हम कोण मापक, मापक भी कहते हैं।
इस तरीके से होता है, आपने देखा होगा, इसे हम चंदा कहते हैं। और चांदा जो होता है उसमें क्या होता है, ज़ीरो से लेकर एक सौ अस्सी डिग्री तक जो है डिग्री बनी होती हैं, ज़ीरो से लेकर यहाँ तक होती हैं और ये एंगल बनाने के काम आता है। ठीक है, यह एक अर्धवृत्ताकार यंत्र जिस पर ज़ीरो डिग्री से 180 डिग्री तक भाग चिन्हित होते हैं, इसका प्रयोग कोणों को मापने और खींचने में किया जाता है। अगर हम माप, हमें मापना है कि ये जो कोण है बताओ ये कितने डिग्री का है, तो उसके लिए भी इसका प्रयोग करेंगे। और अगर हमें मान लो नाइन्टी डिग्री का जो है कोण बनाना है, इस तरीके से ये हो गया, और अगर आपको वन एट्टी डिग्री का बनाना है तो ये जो होती हैं ये सारे आपके जो हैं एंगल होते हैं, कोण होते हैं। ठीक है, ये हो गया, ये हो गया, तो इनको बनाने और मापने के लिए जो है चांदा का यूज़ किया जाता है। इसको हम कोण मापक मापक भी कहते हैं। ठीक है, तो ये सारे जो थे ये हमारे उपकरण थे। रूलर भी देखिए, रूलर भी पंद्रह सेंटीमीटर का रूलर बड़ा वाला चाहिए तो वो ज़्यादा बड़ा वाला आता आता है। रूलर भी कई जो है साइजेस में आते हैं। तो ये सारे जो थे ये हमारे उपकरण थे। अब आपके क्वेश्चन पर आते हैं, आओ करें। ये वाला जो पार्ट है ये आपके क्वेश्चन का है, इसे आप अपनी कॉपी में करेंगे। आओ मिलकर ढूंढें इस भवन की आकृति में कितने ज्योमिति उपकरण और आकृतियों का उपयोग किया गया है। तो यहाँ पर देखो ये आपका एक घर की आकृति बनाई गई है। देखो घर है ये पूरा, और आपको इसमें बताना है कि कितने उपकरण हैं। जैसे ये जो है सेट स्क्वायर है, ये जो है आपका रूलर है, ये हमने पढ़ा था कंपास है, ठीक है, और ये चांदा है। तो इस तरीके से कितने सारे इसमें जो है दे रखे हैं उपकरण, और आपको आकृतियां भी बनानी है। जैसे यहाँ पर सर्कल है, सर्कल की आकृति है, वृत्त दे रखा है, और यहाँ पर देखो रेक्टेंगल दे रखा है, ठीक है, और यहाँ पर जो है त्रिभुज दे रखा है। तो इस तरीके से जो जो आकृति है वो भी आपको बतानी है, लिखनी है। तो देखो उपकरण कौन कौन से हैं, पैमाना, सेट स्क्वायर, चंदा और डिवाइडर, ठीक है। या फिर हम ऐसे भी बोल सकते हैं कि रूलर, सेट स्क्वायर, चंदा और डिवाइडर। और आकृतियाँ कौन कौन सी हैं, आकृतियाँ आयताकार, गोलाकार, त्रिभुज और चतुर्भुज, ये सारी इसमें आकृतियाँ दे रखी दे रखी हैं, आप लिखिएगा, ठीक है। सो वर्कशीट यही आपकी आज की कंप्लीट होती है। बड़ी आसान सी वर्कशीट थी। इस वर्कशीट में तो सिर्फ हमने जो है इंट्रोडक्शन लिया कि हमारे जितने भी ज्योमेट्री में उपकरण होते हैं उनके बारे में हमने पढ़ा, ठीक है। आगे की वर्कशीट में इनको प्रयोग करना भी सीखेंगे। सो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद।